जी, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि डेटा की टाइप्स कितनी होती हैं, डेटा कितनी इकसाम का होता है, ठीक है। तो जब भी आप डेटा कलेक्ट करते हैं तो मेजर उसकी दो टाइप्स होती हैं, या तो डेटा जो है वो क्वालिटेटिव होता है या आपके पास जो आपका डेटा है वो क्वांटिटेटिव होता है। क्वालिटेटिव वो डेटा होता है जो आप गिन ना सकें। फॉर एग्जांपल क्वालिटी हो इसमें, इसको हम कैटेगोरिकल डेटा भी बोलते हैं, ठीक है। और क्वांटिटेटिव डेटा को हम न्यूमेरिकल डेटा भी बोलते हैं। तो क्वांटिटेटिव डेटा वो होता है जिसके अंदर आप चीज़ों को गिन सकें, ठीक है। और क्वालिटेटिव डेटा वो होता है जिसमें आप चीज़ों को गिन तो सकते हैं लेकिन इसके साथ कोई स्पेसिफिक नेम्स मंसूब होते हैं। इसकी आगे दो टाइप्स हैं, एक को हम बोलते हैं जी नॉमिनल और दूसरे को बोलते हैं ऑर्डिनल। और न्यूमेरिकल डेटा के भी दो टाइप हैं, एक का नाम है डिस्क्रीट और दूसरे का नाम है कॉन्टिन्यूस, ठीक है, डिस्क्रीट एंड कॉन्टिन्यूस। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नॉमिनल एंड ऑर्डिनल की। नॉमिनल डेटा वो वाला डेटा होता है जिसके अंदर हम कोई ऑर्डर मेंटेन ना कर सके। फॉर एग्जांपल मेरा नाम अम्मार है, तो ये डेटा अगर लिखा जाएगा तो ये नॉमिनल होगा। अगर मैं कहूँ कि मेरी क्लास में मेल्स कितने हैं और फीमेल्स कितनी हैं, ये जो डेटा होगा फीमेल और मेल, ये हमारे पास नॉमिनल होगा। कितनी जब गिनेंगे तो वो वहाँ पे चला गया नंबर्स में, लेकिन कोई मेल है कोई फीमेल है, वो जो डेटा उसका होगा वो बेसिकली नॉमिनल होगा। अगर मैं पूछूं कि कोई चीज़ सच है या गलत है, यानी कि ट्रू है या फॉल्स है, तो वो इसमें आ जाएगा। रिलीजन की बेस पे जो हम डेटा लेते हैं वो भी इसमें आ जाता है, क्योंकि रिलीजन में हम कोई भी ऑर्डर नहीं देखते, सब बराबर देखते हैं जब हम data science की बात करते हैं। बाकी सारी बात है, हर बंदे के अपने व्यूज़ हैं, वो उस पर आप डिफरेंट तरीके से इसको मेंटेन कर सकते हैं। रिलीजन के अलावा आपकी पॉलिटिकल अफिलिएशन, वो भी एक किस्म का डेटा है जिसको हम नॉमिनल डेटा कहते हैं। पॉलिटिकल अफिलिएशन के बाद अगर हम अगली बात करें, हमारे पास से फॉर एग्जांपल कोई भी नेम्स आ जाते हैं, किसी भी चीज़ का नेम, तो वो इसमें आ जाएगा। फॉर एग्जांपल फ्रूट्स के नेम हो गए, किसी भी चीज़ के नेम हो गए, तो वो इसमें आ जाएंगे। फॉर एग्जांपल हम वेजिटेबल्स के नेम्स लिख देते हैं, वेजिटेबल्स नेम्स हो गए हमारे पास, ठीक है। इसी तरीके से कोई भी ऐसी चीज़ जो हम नाम जिसके साथ एसोसिएटेड हो तो उसे हम नॉमिनल डेटा जो है वो कंसिडर करते हैं। सेकंड हमारी डेटा टाइप है ordinal data type. Ordinal data type के अंदर क्या होता है, मैं यहाँ से अपना पेन जो है उसका कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको ईजी रहे समझना। ऑर्डिनल डेटा टाइप एक ऐसी डेटा टाइप होती है जिसके अंदर आपका डेटा ऑर्डर में हो, मतलब आप फर्स्ट आए हैं, सेकंड आए हैं या थर्ड आए हैं, ये वाला डेटा, ठीक है। या आपका डेटा ऐसा हो जिसमें आपको हो ग्रेडिंग सिस्टम इन्वॉल्व हो, यानी कि ए ग्रेड है, बी ग्रेड है, सी ग्रेड है, डी ग्रेड है, यानी कि ऑर्डर इन्वॉल्व हो, ठीक है। फिर फ्लोर्स हो गए, first floor, second floor, third floor, ये हो गया। फिर आपके पास डेटा हो गया से फॉर एग्जांपल यहाँ पे कि, अम, और किस चीज़ में ऑर्डर हो सकता है, स्मॉल, मीडियम और लार्ज, ये भी एक ऑर्डर है जब आपको कॉफ़ी वगैरह ऑर्डर करने जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपके मार्क्स हो गए seventy percent, eighty percent, ninety percent, अगर तीन चार कैटेगरीज है तो ऑर्डर्स के अंदर आएंगे, ठीक है। सो उन, उनकी बेसिस पे ग्रेड्स बनते हैं। तो इस तरह ऑर्डिनल्स के अंदर जिस चीज़ के अंदर ऑर्डर मौजूद हो, यानी कि बड़ी से छोटी या छोटी से बड़ी की तरफ जाने के लिए, और वो हो असल में कैटेगोरिकल वेरिएबल, यानी कि वो लिखने वाला, नामों वाला या अल्फ़ाबेट्स के अंदर लिखा जाने वाला वेरिएबल हो, तो उसको हम ऑर्डिनल बोलते हैं, ठीक है। और कैटेगोरिकल वेरिएबल की एक और खासियत ये है कि ये अल्फ़ाबेट्स के अंदर लिखा जाता है। For example A B C D E F G H I J K L M N P Q R S T U V W X Y Z, इस तरीके से लिखा जाता है। अब हम आगे चलते हैं जी, हम चलते हैं जी अपने न्यूमेरिकल डेटाबेस की तरफ, डेटा की तरफ। न्यूमेरिकल क्या होते हैं, मैंने जैसे आपको बताया कि एक डिस्क्रीट है और दूसरा हमारे पास कॉन्टिन्यूस है, ठीक है। अब डिस्क्रीट के अंदर हमारे पास जो डेटा होता है इसके अंदर होल नंबर्स होते हैं। फॉर एग्जांपल इसके अंदर इंटीजर्स होते हैं। इंट क्या होता है, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ पाँच, दस, पंद्रह, बीस, तीस, ठीक है। ये जो हो गया हमारे पास डेटा नंबर वाला है, लेकिन इसमें फुल नंबर्स हैं, मतलब एक नंबर के बाद एक स्पेसिफिक डिस्टेंस है दूसरे नंबर तक जाने के लिए, और पाँच और दस के दरमियान कोई भी चीज़ नहीं है। लेकिन जैसे हम कॉन्टिन्यूस पे आते हैं, कॉन्टिन्यूस जो होता है इसके अंदर रेशियोज हमारे पास होती हैं, और ये रेशियो जो है डेसिमल पॉइंट्स में भी आ जाती है, five point five, five point six, five point seven, something like this. तो जब भी डेसिमल का बात आए तो आपने उसको कॉन्टिन्यूस बताना है, डेसिमल्स। मैं यहाँ पे इसको रेज करके डेसिमल्स ये लिखता हूँ। और जब भी आपके पास यहाँ पे इंटीजर आए, मतलब डेसिमल के बगैर हो, तो वो हमारे पास डिस्क्रीट होगा, यानी कि पाँच, दस, पंद्रह, बीस, समथिंग लाइक दिस। और डिस्क्रीट के अंदर हमारे पास ज़्यादातर डेटा जो होता है, फॉर एग्जांपल टेम्परेचर का डेटा हो गया, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप पीएच का डेटा भी ले लें, और अगर पीएच का डेटा आ रहा है, अ, इंटीजर के अंदर तो देन इट्स डिस्क्रीट, अदरवाइज अगर हम इसको पॉइंट में लिखेंगे तो वो हमारे पास क्या होगा, वो हमारे पास कॉन्टीन्यूस हो जाएगा, ठीक है। अब कॉन्टीन्यूस के अंदर हमारे पास जो डेटा आता है हाइट का आ गया, वेट का आ गया। इसी तरीके से हमारे पास ये डेटाबेसेस जो हैं वो आगे चलते रहते हैं। तो चार टाइप्स याद रखिएगा जो मैंने स्टार्ट में आपको बताई हैं, क्वालिटेटिव, क्वांटिटेटिव, और क्वालिटेटिव को कैटेगोरिकल कहते हैं, इसको न्यूमेरिकल बोलते हैं, और नॉमिनल है इसमें, ऑर्डिनल है, फिर हमारे पास डिस्क्रीट एंड कॉन्टिन्यूस है। ठीक है जी। इसी को अगर हम स्केल्स ऑफ मेजरमेंट में लिखें, स्केल्स ऑफ मेजरमेंट के अंदर लिखें स्टैटिस्टिक्स की ज़ुबान के अंदर, तो इस स्केल्स ऑफ मेजरमेंट सबसे पहले होता है जी नॉमिनल, फिर इसके ऊपर अगर जाएं तो ये होता है जी ऑर्डिनल, फिर इसके ऊपर वाला अगर स्केल जाए तो वो होता है जी इंटरवल, एंड एंड पे रेशो। तो हमारे पास इस तरीके से स्केल्स ऑफ मेजरमेंट होते हैं। डिस्क्रीट को हम बोलेंगे जी इंटरवल, जो मैंने यहाँ पे लिखा भी हुआ है, और इसको बोलेंगे रेशो। तो हमारे पास बेसिकली कैटेगोरिकल वेरिएबल्स की पहली दो जो हमारे पास टाइप्स हैं वो कैटेगोरी की हो जाएंगी, और जो इंटरवल एंड रेशो है ये हमारे पास न्यूमेरिकल हो जाएगा। ठीक है जी। तो इस तरीके से स्केल्स ऑफ मेजरमेंट और डेटा टाइप्स आपको समझ आ गई होंगी। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। आप ये डेटा टाइप्स वाली वीडियो को दोबारा से देखिएगा ताकि आपको अच्छे तरीके से ये क्लियर हो जाए।